हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का Everything is Train चैनल पर दोस्तो जैसा कि आपको पता है इस चैनल पर आपको ट्रेनों से संबंदित बहुत सारी जानकारी दी जाती है कभी कोई ट्रेन स्पेशल को लेकर जानकारी दी जाती है तो कभी बहुत सारी ट्रेनों को एक ही वीडियो में बताया जाता है तो आज दोस्तों बहुत सारी वीडियों को हम एक ही वीडियों बताने वाले हैं क्योंकि करण कर चल कर अम्रिशन सर को जा ने वाली सभी ट्रेनों की जो पूरी जान कारी है इस वीडियो में हम बात करेंगे. दोस्तों जैसा कि आपको पता है कटियार बिहार में पढ़ता हैं और अम्रिशन सर् पंजाब में तो हम यह कह सकते हैं कि भारत के दो राज्यों को जोडने वाली ट्रेन के बारे में हम बात करेंगे बिहार के कठिहार से चलकर अमरिच सर को जाने वाली दोस्तो इन ट्रेनों का नाम उनका नंबर क्या रहेगा वो किस दिन चलती हैं और उनका समय क्या रहेगा इस बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करेंगे तो वीडियो में लाश्ट ठक बने रहेए दोस्तो यदि अभी तक आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजे लाल बटन के निसान को दबा कर और यदि अभी तक आपने बैल आइकन नहीं दबाया है तो बैल आइकन दबा लिजे जिससे की इस चैनल पर जब भी वीडियो अप्लोड हो तो आपको तुरंद सुचना मिल जाए दोस्तो यहाँ पर वीडियो सुरू हो उससे पहले मैं आपको एक जनकारी ओर देना चाहता हूं दोस्तो जैसा कि YouTube पर हमारा वीडियो का चैनल है वैसे ही यहाँ पर खबरी उम्में audio का चैनल है जाहां पर audio के माध्यम से दो-3 मिनट की जानकारी होती है यहां पर प्रकासित की जाती है तो दोस्तों यह हमारा चैनल है जैसा कि आप देख पारें Everything is Train का नाम का चैनल जो भी अभी हमने बनाया यहाँ पर ट्रेनों से सम्मधित बहुत सारी जनकारी दी जाती है तो यदि आपने अभी तक वहाँ जाकर चैनल को फोलो नहीं किया तो जुरूर फोलो करें इसका description में लिंक दिया जाएगा आपको वहाँ से जाकर आप उस लिंक से जाकर फोलो कर शकते हैं तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं कठियार से चलकर अमरिज सर जाने वाली ट्रेनों के बारे में तो दोस्तो यहाँ पर कठियार से अमरिज सर तक अभी 3 ट्रेने जाती हैं फिलाल में जिस टेट में वीडियो बन रही है उस टेट में 3 ट्रेने जो हैं कठियार से अमरिज सर के लिए आपको मिलेगी जिसमें पहले नमबर पर समय के अनुसार आती है 15.933 डिब्रूगड अमरिटसर वीगली एक्सप्रेस जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर इसका नमबर लिख दिया गया है और यहाँ पर इसका नाम दे दिया गया है इंग्लिश में और हिंदी में डिब्रूगड अमरिटसर शाप्ताहीक एक्सप्रेस शाप्ताहीक का मतलब दोस्तों यह हो गया कि हपते में केवल एक दिन चलती है ये डिब्रुगड से आती है और कठियार होते हुए अम्रिसर जाती है इसके बारे में और आगे बात कर लेते हैं तो जैसा कि आप देख पाएंगे यहाँ पर इसका travel time बता दिया गया दोस्तो इसका travel time कुल 35 गंटे 50 मिनट का होता है लगबग 36 गंटे में आपको कठियार से अम्रिसर पहुचा देती है जिसमें यह 20 man station पर रुखती है वैसे तो बीच में station बहुत आते हैं लेकिन इसके travel 20 stoppage रहते हैं दोस्तो यह जो distance है 1705 km की दूरी cover करती है कठियार से चल कर अम्रिसर को जाने में जिसमें यदि इसकी average speed निकाली जाए तो 47 km प्रति घंटा average speed निकल कर आती है दोस्तो railway के अनुसार इस train का जो type है वो male और express रखा गया है जैसे कोई train सूपरफास type की होती है कोई express type की होती है तो यह express type की train है दोस्तो आप time table की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह कठियार से आपको यहाँ पर W लिग दिया गया W यानि कि बुद्धवार को आपको मिलेगी सप्ताम एक दिन जैसा की बताया गया तो शुरू में कठियार से आपको बुद्धवार को सुबह 9 बज के 15 मिनट पर मिलेगी प्लेटफार नमबर 6 से दोस्तो यह प्लेटफारम लगभग तो निस्सिती होते हैं वैसे कभी कभी क्या होता है कि कोई train उस प्लेटफारम पर खड़ी है या train यह लेट आ रही है पिछे से तो प्लेटफारम बदलने पड़ते हैं तो आप इस्टेशन जाएं तो एक बार पूछ लें कि कौन से प्लेटफारम पर यह train आने वाली है और दोस्तो अगले दिन आपको यह 35-36 घंटे बाद अमरिश सर रात को नो बज़ के पांच मिनट पर पहुचा देती है अब दोस्तो इस train में जब्र पोजिशन रहती है जो की बता दी गई है तो सबसे पहले आप देख सकते हैं GS का एक डबा और GS का एक डिबा आगे और एक डिबा पीछे यानि कि जनरल क्लास के इसमें दो डिबबे लगे रहते हैं जनरल क्लास का वे डिबबा होता है दोस्तों जिसमें कि आपको seat booking नहीं होती है बस आपको एक साधारन टिकेट लेकर उसमें यात्रा करना होता है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि S1, S2, S3 से लेकर S12 तक यानि कि S12 तक हैं यहाँ पर आठ नो भी हैं तो यह S12 तक है यानि कि इसमें 12 डिबबे दोस्तों लगे रहते हैं sleeper class के sleeper class के वो डिबबे होते हैं जिसमें कि बीना इसी के आपको seat मिलती है सोने की सुविधा आपके लिए रहती है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं PC PC का मतलब क्या होता है तो PC का मतलब होता है pantry car जहाँ पर आपके लिए खाना बनाया जाता है खाना बनाने का जो सूलक है वो train में लिया जाएगा टिकट में उसका charge नहीं जोड़ा जाता है यदि आप order करते हैं तो आपके लिए खाना आएगा नहीं order करते हैं तो नहीं आएगा इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक कोच इसमें A1 का दिया गया है A1 का मतलब यहाँ पर आपका हो गया 2nd AC दोस्तों यानि कि एक डिबबा आपको इसमें 2nd AC का मिल जाएगा तो यदि आप 2nd AC में आत्रा करने चाहते हैं तो आपको एक डिबबा इसमें 2nd AC का भी है B1 से लेकर आप B4 तक देख सकते हैं यहाँ पर 4 डिबबे लगे रहते हैं यानि कि 3rd AC के दोस्तों 4 डिबबे होते हैं इसमें 3rd AC के पोजिशन वैसे लगभग यही रहती है अब दूसरे नंबर की जो ट्रेन है वो है दोस्तों कर्म भूमी एक्सप्रेस यहाँ पर इसका नंबर दे दिया है 12407 न्यू जलपाई गूरी अम्रिस सर कर्म भूमी एक्सप्रेस दोस्तों यह जलपाई गूरी से आती है पीछे से यह जो है 29 घंटे 40 मिनिट है दोस्तों मेल एक्सप्रेस में इतना अनतर आ गया 6 घंटे का लगभग अंतर यह आ गया और इसकी average speed जो है 55 km प्रती घंटा निकल कर आती है अब आपको यहाँ पर यह देखना है कि दोस्तों यह भी बुद्वार को यह आपको मिलेगी कटियार से यानि कि यह भी एक सापताहिक ट्रेन है जो कि आपको बुद्वार से प्लेटफ़ॉर नंबर एक पर कटियार से सुबह 11 बच के 55 मिनेट पर मिलेगी 11.55 एम पर मिलेगी दोस्तों और यह अगले दिन आपको 29 गंटे के बाद अमरिस सर प्लेटफ़ॉर नंबर चयार पर गुरुवार को साम को 5 बच के 35 मिनेट पर यानि कि 5-35 पर आपको अमरिस सर पहुंचा देती है यह इसका राइट टाइम में पहुंचनेगा अब इसके बारे में आगे बात कर लेते हैं तो यहां पर दोस्तों जनरल लिग दिया गया खली यानि कि इसमें केवल जनरल की डिब्बे होते हैं इसमें कोई भी जो है आप आपको फर्स्ट एसी सेकेंड एसी स्लीपर क्लास पैंट्री कार इन सब की डिब्बों की सुविधा नहीं मिल पाएगी इसमें केवल आप टिगट कटाईए साधारन टिगट और शूपर फाइस टाइप की ट्रेन है जाकर बैठ जाईए और यात्रा का मजा लीजिए तो द से जाकर आप पूरी वीडियो देख सकते हैं उसमें सभी बता दिया गया कि कौन कौन से स्टेशन पर कितने टाइम पर आती है और उन स्टेशन पर कितने टाइम के लिए रुखती है वह कौन से प्लेटफावर नंबर पर रुखती है तो यदि आपकी विस्तरीत जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं आमरपाली एक्सप्रेस के बारे में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गए उस लिंक पर जाकर प्राप्त कर सकते हैं यहां पर हम बात करने वाले हैं कटियार से चलकर अमरिसर जाने वाली तीसरी ट्रेन के बारे में तो दोस्तों तीसरी ट्र कठिहार से ही चलती है और इसका जो ट्रेवल टाइम में 38 गंटे का होता है यानि दोस्तों यह आपको 38 गंटे में अमरिसर पहुंचाती है जिसके बीच में इंक्यावन स्टेशनों पर रुखती है यह 800 यह दोस्तों 1804 किलोमेटर की यात्रा तया करती है जिसमें इसकी आवरे यहां पर दे दिये गए रवीवार, शॉमबार, मंगलवार प्लेटफॉन नमबर एक पर आपको मिलेगी रात को 22 बच के 45 मिनट यानि कि दोस्तों रात को 10 बच के 45 मिनट पर आपको यह ट्रेन कट यहार से प्लेटफॉन नमबर एक से मिलेगी और अगले दिन आपको दोप रहायर में मेल और एक्स्प्रयस टाइब की ट्रेन जो कि एक्सप्रेस की स्रेणी में रखी गया अब दोस्तों इता हुए कोच कि बात कर लेते हैं तो इसमें जो coach हैं आप देख सकते हैं GS GS करके आगे 3 coach लगे हुए हैं और GS GS करके पीछे 3 coach लगे हुए हैं यानि कि कुल 6 डिब्बे होते हैं दोस्तों जो general class के होते हैं जिसमें आपको आपकी seat reserve नहीं रही आप seat पर कबजा नहीं कर सकते हैं वो seat पर आपको बैठना पड़ेगा यदि कोई दूसरा वक्ति आता है तो आपको उसको भी साथ में बैठाना पड़ेगा अब दोस्तों जो आगे की ये S1 से लेकर S10 तक आप देख सकते हैं S1, S2, S3, S4 यहाँ पर 5, 6 जो भी हैं S10 तक इसमें डिब्बे होते हैं यहाँ पर S10 जो यानि की 10 डिब्बे होते हैं वो slipper class के होते हैं इसमें आपकी seat reserve रहती है जिसमें आप सो सकते हैं अराम से और ये बिना AC के डिब्बा रहता है अब आगे जो हैं यहाँ पर एक देख सकते हैं आप B1 और A1 का डिब्बा है यानि की एक डिब्बा आपको है 3rd AC का मिलेगा और एक डिब्बा आपको 1 AC का मिलेगा दोस्तों यहाँ पर GS के 2 डिब्बे हो रहे हैं यानि की टोटल 8 डिब्बे GS के रहते हैं तो यह इस प्रकार इसकी coach position थी जो कि कभी-कभी आपकी की सुईधाओं के अनुसार बदलती रहती है तो दोस्तों यह जानकारी थी बिहार की कठियार से चलकर पंजाब के अमरिसर को जाने वाली 3 ट्रेनों के बारे में तो दोस्तों यह आपको किसी ट्रेन की विश्तरित जानकारी चाहिए वैसे तो यहां पर बता दिया गया है मैंने आमरपाली एक्सप्रेस की वीडियो बनाई हुई है यदि 15933 या फिर करम भूमी एक्सप्रेस भारत 407 की जनकारी चाहिए तो आप जरूर कमेंट करें हम उस पर वीडियो बनाएंगे दोस्तों वीडियो अपने दोस्तों साथ सेय करें और इसे खूब देखें धन्यवाद